जाकर समाज की बनाए नियम का उल्लंगन करती है और देवी का की जान बचाने की कोशिश में जुच जाती है कीमत पर जान बचानी है मुझे चावी दे दीजिए पिता जी मा ठीक बोल रही है चावी दे दीजिए न नहीं तो देवी का नहीं बचेगी देविका मरती है तो मर जाए लेकिन यह दरवाजा नहीं खुलेगा तुम सारी औरतों को इस देविका नाम की भीमारी ने पागल कर दिया है और इस भीमारी का अच्छी तरह से इलाज करना आता है मुझे वीना बेटी सुजाता बहुँ जाओ अंदर से देविका खुले कर आओ विमला ये बोलकर अपने पती के हाथ से चाबी छीन लेती है तबी महंदर विमला का हाथ पकड़कर चाबी विमला से चीन लेता है बाबी, घर के मर्दों से टककर लेकर आपच्छा नहीं कर रही हो, ये इस घर के संसकार नहीं है महिंदर की बाद सुनकर कम्मो अपने पती के हाथ से चाबी छिन कर कहती है इस घर के संसकार क्या है, हम अच्छी तरह से जान गए है आज इस घर का दर्वाजा खुलकर रहेगा, और देवीका डक्टर के पास जाकर रहेगी भाबी, ये लो, दर्वाजा खुलो विमला ताला खोल देती है, तब इवीना और सुजाता देवीका को लेकर आ जाती है घर की सारी औरते देविका को लेकर घर से जा रही होती है कि तबी सुजाता का पती मोहन उससे कहता है सुजाता, तुम देविका को लेकर इस घर से निकल तो रही हो लेकिन याद रखना, अगर तुमने एक कदम भी बहां निकाला तो वापस इस घर में मताना में देवीका के साथ अस्पताल भी जाऊंगी और वापस इस घर में भी आऊंगी देखते हूं कौन रोगता है मुझे देखता हूं कैसे इस घर के अंदर कदम रखती हो और कौन दुमारी मदद करता है कानून मेरी मदद करेगा और कारट के दरवाजे हैं नागरे के लिए खुले है मोहन को अपनी पत्ती से इस तरह बात करता दे कल्यान मीना से कहता है वीना तुमने देवीका का साथ दे कर अच्छा नहीं किया अगर तुम अभी भी इसके साथ गई तो अपना और मेरा रिष्टा खत्म समझना मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुमने आज तक किया ही क्या है मेरे लिए तुम खोद घर जमाई बनकर मेरे घर में रह रहे हो कभी सार उपी के साड़ी दिलाई है मुझे मेरे आने से पहले मेरा घर छोड़कर निकल जाना समझे ये बोल कर वीना और घर की सभी औरते देवीका को अपने साथ अस्पताल ले जाती है महाजानी की बाद डौक्टर जल्दी से देवीका का चेकप करता है चेकप करने के बाद वो गुस्से से कहता है ये क्या किया है तुमने, क्या हुआ डाक्टर साब, आपकी बहु की इतनी ज्यादा हालत खराब है और उन्हें चोट भी लगी है, फिर भी आपने उन्हें हॉस्पिटल लाने में इतना लेट कर दिया, आपको तीन दिन पहले ही ने हॉस्पिटल में एडमिट करवाना डाक्टर साब, आप देविका को बचाईए, उससे कुछ नहीं होना चाहिए देखिए, हमें देविका का ऑपरेशन करना पड़ेगा, आप इनके पती को बलाएए, हमें कुछ पेपर पर साइन करवाना है डाक्टर की बात सुनकर सभी औरते सोच में पड़ जाती है, तब ही वीना कहती है डाक्टर साब, इनकी पती नहीं आ सकते, ये इनकी सास है विमला देवी, आप इनसे साइन करवा लीजिए लेकिन पेशिंट की हालत इतनी नाजुक है, इनके पती है कहाँ? वो अपने आदमी होने का धर्मनी बार आहा है, पती धर्मन के बारे में उसे कुछ नहीं पता डाक्टर साब वो नहीं आएगा, क्या क्या करना है आप मुझे बताएगे थोड़ी दिर बार डाक्टर देविका का ऑपरेशन शुरू कर देते हैं, जब वो ऑपरेशन थेटर से बाहर आते हैं तो कहते हैं आप लोगों की किस्मत अच्छी है, देविका भी सुरक्षित है और उसका बच्चा भी डाक्टर, बेटा हुआ है या बेटी? बेटा हुआ है, सब लोग बहुत खुश होते हैं, कुछ दिन तक देविका उसी हॉस्पिटल में रहती हैं और उसके ससुराल की औरतों ने उसका बहुत ध्यान भी रखा अब देविका कुछ हद तक ठीक हो गई, डाक्टर ने देविका को घर जाने की इजासत दे दी, लेकिन सबी सोच में पड़ गये हम भाबी को घर ले तो जाएं, लेकिन मा आपको घर का माहुल पता है न, देविका भाबी अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई, भाबी वहाँ आराम नहीं कर पाएंगी और पता नहीं घर की सारे आदमी हमारे साथ क्या करेंगे मा, क्या हम डक्टर से बात करके, देविका को थोड़ी दिन और यहां नहीं रख सकते जब वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, तो उसे यहां से ले जाएंगे ये बात सुनकर विमला सूच में पड़ जाती है, तभी कमो कहती है कमो डक्टर से बात कर लेती है, और देविका कुछ दिन में बिल्कुल ठीक हो जाती है देविका अपने बच्चे को गोद में लिए बाकी आउर्तों के साथ अपनी ससुराल जाती है लेकिन घर के सभी आदमी उन्हें दर्वाजे पर ही रोक देते हैं खबरदार तुम में से कोई भी आउरत अगर घर के भीतर खुसी अगर तुम घर में कदम रखोगी तो घर आपवित्र हो जाएगा घर हमारे कदम रखने से आपवित्र नहीं होगा बलकि आपकी गंदी सोच की वज़े से घर क्या और पूरा समाज अपवित्र हो रहा है सुजदा मैंने मना किया था ना घर से बाहर जाने के लिए अब एक काम कर जैसे ही यहां आई है वैसे ही यहां से सिदा अपने माई के लोट जा क्यों जी क्यों चली जाओं मैं अपने माई के मैं जब तक चाहूं यहां रह सकती हूँ अगर आपने मुझे इस घर में आने से रोका तो मैं आपकी पुलिस में शिकायत करतूँगी वीना इन सब की तरद तुमारा भी दिमाग खराब हो गया है अब मैं तुम्हें बिल्कुल बरदाश्टी करूँगा तुम्हें ऐसी सजा दूँगा कि तुम याद रखोगी सजा बाद में देना पहले मेरे घर से बाहा निकलो खुद पुरी जिन्दगी में एक घर नहीं खरीद पाए और मुझे सिबक सिखाने की बात बोल रहे हो देखो विना तुम इस घर की बेटी जरूर हो लेकिन कल्याण इस घर में ही रहेगा उसने बहुत कुछ किया है इस घर के लिए लेकिन तुम अब यहाँ नहीं रह सकती क्यों नहीं रह सकती इस घर पर मेरा उतना ही हक है जितना सचीन का देश की कानून ने मुझे यह हक दिया है अगर मैं चाहूं तो कोट का सहरा लेकर इस जायदात का आदा हिस्सा ले सकती हूं और हाँ कल्याण तुम से तलाग भी ले सकती हूं वीना देवी का के साथ रह रह कर तुम्हारा दिमाग भी खराब हो गया है और कम्मों मैंने तुमसे कितना मना किया घर से बाहर मत जाओ देवी का की मदद मत करो लेकिन तुमने मेरी एक नहीं सुनी अब तुम इस घर से और मेरी जिन्दगी से चली जाओ ये कदम उठा कर तुमने बिलकुल अच्छा नहीं किया ये कदम तो मुझे उस समय उठाना चाहिए था जब मैं माँ बनने वाली थी आपके जूठे अहिंकार और गलत नहीं हों की वेज़े से मैंने अपने दो-दो बच्चे खो दिये अगर उस समय में दाई अम्मा से इलाज ना कराती है और हास्पिटल चली जाती तो सचीन के पराबर मेरे भी दो बेटे होते सभी पती इस बात पर अड़े हुए थे कि वो अपनी अपनी पत्नियों को घर के अंदर नहीं आने देंगे देवीका बहुत देर तक सबकी बाते सुनती रही फिर उस दे अपने पती से कहा सचीन तुमारे घर के आदमियों की बात तो मैंने सुन ली अब तुम बताओ तुमारा क्या फैसला है देवीका मुझे माफ कर दो मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर सकता मैं मजबूर हूँ मुझे पताता सचीन तुमारा यही जवाब होगा मुझे अपने आप पर हैरानी है कि मैंने बिना रेड की हड़ी वाले आदमे से प्यारी क्यों किया शादी क्यों की अब मैं आप सबसे बस आखरी बार पोच रही हूँ तुम हमें अंदर आने दे रहे हो या नहीं या मैं पुलिस को फोन करूँ देविका आज तक हमारे गाउं में पुलिस ने कभी कदम नहीं रखा और तु हमारे घर के दर्वाजे पर पुलिस को लेकर आएगी तेरे हम्मत कासे हुई ये बात करने की आज तक इन ओरतों ने घर से बाहर कदम नहीं निखाला था और दो चार दिन में तुने इन सब को इनके अधीका और भी याद करा दिये अब तो तुम बिल्कुल इस घर में नहीं आ सकते घर की ओरते घर के बाहर खड़ी थी और घर के आदमी घर के दर्वाजे पर उनकी लड़ाई देखकर पूरा गाउं एकटा हो गया देविका को अस्पताल पहुँचा कर घर की ओरतों ने काम तो अच्छा किया इस काम से देविका और उसके बच्ची की जान भी बच गई लेकिन इनकी जान बचाने की कीमत घर की ओरतों को कैसे चुकानी होगी इसके लिए आपको आने वाला एपिसोट देखना होगा और हमारे प्यारे दर्शकों हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि देविका के साथ बाकी ओरतों को क्या करना चाहिए क्या उन्हें घर के अंदर जाने के लिए संगर्श करना चाहिए या फिर वो घर छोड़कर चले जाना चाहिए